बकाडियों प्रस्तुत कर रहा है धेर सारी कहानियां। बच्चों बकाडियों के बस्ते से एक पर फर्ष से निकली है जापान की प्यारी सी बच्ची तो तो चान की कहानी। पिछले भाग में आपने जाना समुद्र से और कुछ पाहार से खाने का मतलब क्या होता है। सेर की हम क्यों बैठी रहे हम भी चलेंगे। खाना खा चुकने की बाद दूसरे बच्चों के साथ तो तो चान कुछ देर मैदान में खेलती रही। इसके बाद वहबी अपनी कक्षा में लौट आई जहां सिक्षिका उनकी राह देख रही थी। बच्चों तुम लोगों ने सुभा मन लगा अगर अपना काम किया है। सिक्षिका ने कहा अब दो बाहर बाद क्या करना चाहोगे तुम लोग। इसके पहले कि तो तो चान ये सोच भी पाती कि मैं क्या करना चाहती है। बाग की बच्चे एक साथ बोले। सेर करेंगे। यही सही। सिक्षिका ने कहा और बच्चे तुरंट बाहर की और दोड़े। तोटो चान डाड़ी और रोकी के साथ तो सेर करने जाती थी पर स्कूल से भी सेर करने जाते हैं। इस विचार से वह अपरिचिती उसे अचमभा हुआ। सेर करना उसे बेहत पसंद था। इसलिए वह बेसबर भी होने लगी। यह तो उसे बाद में पता चला कि अगर बच्चे सुभा सुभा पूरी लगन से सिक्षिका की बनाए सूची का सारा काम पूरा कर लेते थे तो उन्हें अकसर दोपाहर को सेर करने की अनुमती मिल जाती और यह नियम सब पर लागू होता था चाहे वे पहली कक्षा के बच्चे हो या अच्छ ठीके। वे सब स्कूल के दरवाजी से बाहा निकल आए। नो के नो बच्चे और उनकी बीच ओ बीच उनकी सिक्षिका। वे एक नहर के किनारे किनारे चलने लगे। नहर के दोनों किनारों पर चेरी के पेर थे जो हाल ही में फूलों से लदे थे और उनकी पार थे खेत पीली सर्सों से अटे हुए। दूर जहां तक नजर दोड़ती हर तरफ पीले खेत ही खेत दिखते थे। नहर वर्षों पहले अद्रश्य हो गई थी। अब वह स्थान आवास ये भवनों और बाजार से अटा पड़ा है। लेकिन उन दिनों जियोका ओका के अधिकांच छेतर में खेती खेत थे। हम कुनों बुच्चु मंदिर तक जाएंगे। जिस लड़की की फ्राग पर खरगोश था उसने कहा। उसका नाम था साकुचान। पता है पिछली बार हमने तलाग की पास एक सौप दिखा था। साकुचान ने कहा। मंदिर में एक पुराना कुवा है। लोग कहते हैं उसमें एक तारा तूट करा गिरा था। चलते चलते बच्चे पता नहीं क्या क्या बाते कर रहे थी। आकाश का रंग उस समय गहरा नीला था। और हवा में तितनिया पंक फरफडा रही थी। जब पच्चे लगभग दस मिनट चल चुके तो सिक्षिका रुकी। कुछ खिले हुए पीले फूलों की तरफ इशारा करते हुए वे बोली। जरा इन सर्सों के फूलों को तो देखो, क्या तुम्हें पता है कि ये फूल भला खिलते कैसे हैं। तब वे फूलों की स्री केसर और पुंकेसर के बारे में बताने लगे। बच्ची उन्हें घेर कर बैठ गए। सिक्षिका ने बताया कि तितलियां फूलों की खिलने में मदद करती हैं। और सच में सभी तितलियां फूलों की सहायता करने में बेहत व्यस्त दिख रही थी। तब सिक्षिका आगे बढ़ी बच्चों ने फूल देखना बंद किया और उठने लगे। इतने में किसी ने पूछा। ये पिस्टॉल की तरह तो नहीं दिखते, क्यों। तो तो चान को भी नहीं लगा कि पिस्टॉल जैसा कुछ भी फूल में हो। पर वे दूसरों की तरह इतना जरूर समझ गई कि स्ट्रीकेसर और पूंकेसर महतपून चीजे हैं। दस मिनाट और चलने पर वे एक बाग के पास पहुँचे। ये खना बाग कुहुन बुच्शू के मंदिर के चारों ओर था। अंदर पहुचते ही बच्चे इधार उधार चितरा गए। तारे वाला कुहा देखोगी। साको चान ने पूछा। तो तो चान तुरंद मान गई और उसकी पीछे पीछे भागी। कुहा पत्रों का बना था। उसकी उचाई बच्चों की छाती तकी। उपर था लकडी का धकन। धकन उठाकर वे नीचे जाकने लगी। तो तो चान को अंदर जो दिखा। वह तो कंक्रीट के धेर या एक बड़ी सी चटान जैसा कुछ था। चमचमाते टिमटिमाते तारे की जो कलपना उसने मन में की थी उससे बिलकुल ही भेन। काफी देर तक अंदर जाकने के बाद उसने पूछा। क्या तुमने तारे को देखा है। साको चान ने गर्दन हिलाते हुए का। ना कभी नहीं। तो तो चान सोच में पड़ गई। यह तारा बाला चमकता क्यों नहीं। कुछ देर सोचने के बाद उसने कहा। शायद सो रहा है। साको चान की बड़ी बड़ी आखे कुछ और फैली। और उसमें पूछा। क्या तारे सोते हैं। मुझे लगता है वे दिन भार सोते होंगे। ताकि राद भार जाग कब चमक सके। तो तो चान ने बड़ी चतुराई से उत्तर दिया क्योंकि सही बात का पता उससे भी नहीं पता था। अब सारे बच्चे एक सान पर इकठे हो गए। और मंदिर में घूमने लगे। उन्होंने दर्वाजे के दोनों और लगी देव राजाओं की उची प्रतिमाएं देखी। और उनकी मूटी थुल्थु तोंडों पर वे खूब खिल खिला है। पर मंदिर के गर्वग्रे के धुनलके में बुद्ध की विशाल प्रतिमा के सामने वे कुछ चुप चुप हो गए। मंदिर के आहाते में एक बड़ा सा पदचिन बना था। कहा जाता था कि वे टेंगू नामक लंबे नाक वाले एक बिताल के पैर का निशान था। बच्चों ने एक एक कर उस पर पैर रखा। वे इधर उधर घूमें नाम में बैटी सवारियों से हाथ हिला हिला कर हेलो कहा। चंकीले काले पत्थर बटोर कर जी भर कर कबरों के आसपास पहल दूज खेली। हर चीज तो तो चान के लिए नई थी अनूठी थी। उसने एक एक नई खोज का खुशी से चिक चिक कर स्वागत लिया। लोटने का समय हो गया है। ढलते सूरच को देख कर सुखिका ने कहा। बच्चे सरसों के खेतों और चेरी की कतारों की बीच से गुजर वापस स्कूल की और लोटने लगे। बच्चों को तब ये कता ही एसास न था कि खेलने कूदने और आजादी का ये समय असल में विज्ञान, इतिहास और जीव विज्ञान के महतपून पाड़ थे। तो तो चान ने इस बीच हर बच्चे से दोस्ती कर ली थी। उससे लगा मानों वह उन्हें हमेशा हमेशा से जानती हो। कर से खुमने चलेंगे। उसने अपने साथियों से लोटे समय चिल्ला कर कहा। हाँ जरूर चलेंगे। वे भी उचलते कुट्टे बोले। तितलिया अब भी फूनों की मदद करने में व्यस्त थी। और हवा में पक्षियों के कलरव की गूंज थी। तो चान की खुशी अंदर समा नहीं पा रही थी। तो कैसी लगी? मज़ा आया ना? हाँ यहाँ तो बच्चे खूब मज़े करते हैं और खेलते भी हैं और हाँ सबसे जरूरी सीखते भी हैं। है ना कितनी बढ़ियां बात अगले भाग में जानेंगे तो तो चान के लिए और क्या-क्या अचमभा है रेल-काड़ी वाले स्क तो बच्चे लगी